भारत का एक गांव जहां अभी भी परियां रात में घूमती रहती हैं। आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपको बताएंगे कि आप किस प्रकार से रहस्यों से भरे परियों के देश में जा सकते हैं। pariyon ki kahani आपने बचपन में अपने दादी नानी से खूब सुनी होगी, किताबों में भी पढ़ी होगी। उस वक्त हमें यह सब कुछ सच भी लगता था, लेकिन जैसे जैसे हम बड़े होने लगे और हमारी समझ बढ़ने लगी तो हमें लगा कि यह सब कुछ काल्पनिक है। लेकिन क्या यह सही में काल्पनिक है? दुनिया में कई रहस्य छुपे हैं। जरूरी नहीं है कि जिन्हें हम काल्पनिक समझ रहे हो वह वाकई में मिथ्या ही हो। दरअसल इंसान की प्रवृत्ति है कि जब तक उसे किसी बात पर कोई ठोस सबूत नहीं मिलता वह उसे झूठ ही समझता है। इसलिए आज हम आपको बताते हैं भारत के उस जगह के बारे में जिसे परियों का देश कहा जाता है। देश के प्रमुख धार्मिक स्थलों में उत्तराखंड का नाम सबसे पहले आता है। उत्तराखंड को Devbhoomi उत्तराखंड के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ की संस्कृति, रीति रिवाज, धार्मिक स्थल बहुत प्रचलित है। उत्तराखंड में अभी भी हजारों देवी देवताओं का वास स्थल है। ऐसे में उत्तराखंड की एक ऐसी जगह है जहां परियों का वास अभी भी है। उत्तराखंड के टिहरी गढ़वाल जिले के खैट पर्वत नामक जगह पर परियों का आवास है। खैट पर्वत को परियों का देश कहा जाता है और इसके बारे में उत्तराखंड में कई किंवदंतियां और कहानियां फैली हुई हैं। वहां के लोकल गढ़वाली भाषा में कहा जाता है कि इस पर्वत पर आंछरी निवास करती हैं। दरअसल परियों को गढ़वाली भाषा में आंछरी कहा जाता है। खूबसूरती के मामले में खैट पर्वत किसी जन्नत से कम नहीं है। परियों का देश के नाम से प्रसिद्ध इस पर्वत की खूबसूरती परियों जैसी ही लगती है। चारों तरफ हरियाली, हजारों किस्म के फल और फूल इसकी खूबसूरती में चार चांद लगाने का काम करते हैं। मानसून के समय इस जगह की खूबसूरती चरम पर होती है। यह पर्वत हर समय बादलों से ढका रहता है। जाहिर सी बात है, जिस क्षेत्र को परियों का देश कहा जाता है वह देखने में तो बेहद सुंदर और समृद्ध होगा ही। खैट पर्वत बिल्कुल वैसा ही है। यहाँ चारों तरफ सुंदर पहाड़ और वन है। हालांकि अगर आप यहां से कोई पौधा बाहर लेकर जाएं और सोचें कि इसे वहां लगा दें तो कुछ ही दिनों में यह सूख जाएगा। कहते हैं कि इस पर्वत पर अखरोट और लहसुन की खेती अपने आप हो जाती है, यानी कोई इनके पेड़ नहीं लगाता है, लेकिन इनके पौधे अपने आप ही उग जाते हैं। इस पर्वत के सबसे नजदीक है थात गांव। यहाँ के लोगों का मानना है कि उनके गांव की रक्षा हजारों सालों से परियां कर रही हैं। कुछ लोग तो यह भी दावा करते हैं कि उन्हें खैट पर्वत पर कई बार परियों के दर्शन भी हुए हैं। थात गांव से करीब पांच किलोमीटर की दूरी पर खैट खाल नाम का एक मंदिर है, जिसे यहाँ के रहस्यों का केंद्र माना जाता है। स्थानीय लोग इसे परियों या आछरियों के मंदिर के रूप में भी पूजते हैं।
यहाँ प्रतिवर्ष जून माह में मेला लगता है। यहाँ एक रहस्यमयी गुफा भी है, जिसके बारे में कहा जाता है कि इसके आदि अंत का पता नहीं चल पाया है। इस स्थान का संबंध महादेव द्वारा अंधकासुर और देवी द्वारा शुंभ निशुंभ के वध से भी जोड़ा जाता है। कुछ लोग अलौकिक कन्याओं को योगनियां और वनदेवी भी मानते हैं। स्थानीय लोगों के अनुसार यहाँ रहने के कुछ नियम भी हैं। यहाँ के लोगों का मानना है कि परियों को चटकीला रंग, तेज संगीत और शोर शराबा पसंद नहीं है, इसलिए यहाँ इन चीजों की मनाही है। घूमने आने वाले पर्यटकों को तेज संगीत न बजाने की हिदायत दी जाती है। इस इलाके में जीतू नाम के एक व्यक्ति की कहानी भी काफी चर्चित है। कहते हैं जीतू की बांसुरी की तान पर आकर्षित होकर परियां उसके सामने आ गईं और उसे अपने साथ ले गईं। कहा जाता है कि जब जीतू अपने गांव से अपनी बहन के ससुराल जा रहा था तो उसकी मां ने कहा था कि बेटा, पहाड़ की चोटी पर बांसुरी मत बजाना। जीतू जब रैथल के जंगल में पहुंचा तो फूलों से भरी पहाड़ियां देखकर उसका मन खो गया। जीतू आराम करने के लिए एक पेड़ की छाया में बैठ गया और बांसुरी बजाने लगा। रैथल का जंगल खैट पर्वत इलाके में पड़ता है। जीतू की बांसुरी की मधुर आवाज सुनकर परियां खिंची चली आईं। परियां बांसुरी की धुन पर नृत्य करने लगीं। जीतू के बांसुरी बंद करते ही परियों ने कहा कि हमारे साथ चलो। जीतू ने उनसे कहा कि इस समय मुझे छोड़ दो, वो छह गते आषाढ़ को धान रोपाई के बाद ही उनके साथ चलेगा। लोग बताते हैं कि इस घटना के बाद जीतू उदास रहने लगा, क्योंकि उसे डर था कि कहीं परियां उसे अपने साथ परिलोक ना लेकर चली जाएं। इस बीच रोपाई का समय छह गते आषाढ़ करीब आ गया। जीतू मन ही मन डर को लिए धान के खेत में रोपाई करने चला जाता है। परियां भी तभी खेत में पहुंच जाती हैं। कहते हैं परियों ने जीतू का हरण कर लिया, तभी वो अपने बैलों के साथ भूमि में समा गया। Jeetu bagdwal की कहानी उत्तराखंड के लोक गीतों में भी सुनने को मिलती है। कई उत्तराखंडी गढ़वाली गीतों में भी इसका जिक्र है। घूमने के लिहाज से यह स्थान हरियाली से घिरा, सुहाना मौसम और अद्भुत नज़ारों वाला है। आप कैंपिंग के लिए भी यहां आ सकते हैं, लेकिन सात बजे के बाद आपको कैंप से बाहर जाने की इजाजत नहीं मिलती है। दोस्तों, परियों की हसीन दुनिया में जाने के लिए आप उत्तराखंड के ऋषिकेश से सड़क मार्ग से गढ़वाल जिले के फेगुली पट्टी के थात गांव तक किसी सवारी से पहुंच सकते हैं। यहां से पैदल परियों की नगरी तक यात्रा करनी पड़ती है। थात गांव के पास ही गुंबदाकार पर्वत है, जिसे खैट पर्वत कहते हैं।
समुद्र तल से करीब दस हजार फीट की ऊंचाई पर यह पर्वत जन्नत से कम नहीं है। कहते हैं यहाँ लोगों को अचानक ही कहीं परियों के दर्शन हो जाते हैं। लोगों का ऐसा मानना है कि परियां आसपास के गांवों की रक्षा भी करती हैं। खैट पर्वत का ट्रैक रोमांचक और चुनौतीपूर्ण होता है और यहां से हिमालय की चोटियों का शानदार दृश्य देखने को मिलता है। इसलिए यह स्थान न केवल धार्मिक और सांस्कृतिक महत्व रखता है, बल्कि पर्यटन की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण है। दोस्तों, खैट पर्वत से जुड़ी हुई जानकारी आपको कैसी लगी जरूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।